राजस्थान की बेरोजगार गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी के खिलाफ प्रचार करेंगे। आपको बता दें कि मंगलवार को प्रदेश के बेरोजगारों की बैठक में यह निर्णय लिया गया। वहीं राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष उपेन यादव ने कहा कि कांग्रेस सरकार ने बेरोजगारों के साथ वादा खिलाफी की है। ऐसे में हम कांग्रेस सरकार की कथनी और करनी के अंतर को गुजरात की जनता को बताएंगे, ताकि आम जनता कांग्रेस की असलियत पता चल सके। इसके साथ ही उपेन यादव ने कहा कि चुनाव से पहले कांग्रेसी नेताओं ने बेरोजगारों से कई वादे किए थे, लेकिन आज दिन तक वह वादे अधूरे हैं। इसके साथ ही राजस्थान और लखनऊ के समझौते को भी अब तक पूरा नहीं किया गया, इसलिए मजबूरन राजस्थान के बेरोजगार गुजरात में जाकर कांग्रेस के खिलाफ प्रचार करेंगे, ताकि कांग्रेस के आला नेताओं को भी राजस्थान की हकीकत पता चल सके। दरअसल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के साथ ही राजस्थान के 2 दर्जन से अधिक मंत्री और विधायक गुजरात में कांग्रेस पार्टी के लिए चुनावी रणनीति तैयार करने में जुटे हैं। प्रदेश के आला नेताओं ने गुजरात पहुंचना शुरू भी कर दिया है। वहीं नेताओं के बाद अब प्रदेश के बेरोजगार भी कांग्रेसी के खिलाफ प्रचार करने के लिए गुजरात जाएंगे। ऐसे में देखना होगा कि गुजरात चुनाव में जनता राजस्थान के बेरोजगारों की बात सुनती है या फिर नेताओं की। Bureau report, IPN।